सुप्रभात मेरे प्यारे बच्चों, अब कैसे हो? आज हम हिंदी व्याकरण दीपिका बुक का पेज नंबर खोलेंगे। पेज नंबर 19 खोलेंगे, यानी 19 ठीक है? और आज हमारा पाठ है छः। आज हम सीखने वाले हैं शब्द, वर्ड। शब्द को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? वर्ड। और हम आज का डेट डालेंगे zero seven dash zero nine dash two zero two one. अभी शब्द होता क्या है? देखो, क, म, ल, कमल। वर्ण से मिलकर क्या बन गया? शब्द बन गया। ठीक है, इनको हम वर्ण बोलते हैं। क, म, ल, क्योंकि वर्णमाला के हैं ना तो ये सब वर्ण हैं। वर्णों को जोड़कर शब्द बन जाते हैं। थ, र, म, स। थ प्लस र प्लस म प्लस स, क्या बन गया? थर्मस। ऊपर दिए गए अक्षरों को जोड़कर पढ़िए। ठीक है, ये हमारे अक्षर और वर्ण हैं, इनको जोड़कर क्या बनते हैं? शब्द बनते हैं। देखो, क प्लस म प्लस ल क्या बन गया? कमल। यह शब्द है क्योंकि इसका अर्थ है और ये हमें दिखाई भी दे रहा है, है ना? जो चीज़ हमें सामने दिखाई देती है, जैसे घर, स्कूल, पंखा, ये सब चीज़ें क्या हैं? शब्द हैं। ठीक है, और जो हमें दिखाई भी नहीं देती और हम ऐसे ही बिना मन के बोलते हैं, देखो जैसे ल प्लस क प्लस म, लकम, यह शब्द नहीं है क्योंकि अर्थ ही नहीं है और हमें सामने दिखाई भी नहीं देती, है ना। अभी देखो थ प्लस र प्लस म प्लस स, थर्मस, यह शब्द है क्योंकि इसका अर्थ होता है। और सरमत, यह कोई शब्द नहीं है क्योंकि इसका कोई अर्थ नहीं है। अक्षरों के उस मेल को शब्द कहते हैं जिसका कोई अर्थ होता है। कुछ शब्द देखो, कलम सामने है, घर सामने है, माला, बस, टमाटर, नल, हिरन, कबूतर, टब, अदरक, गाय, किताब, घड़ी, कमीज, आम, फल, शेर, थाली, मोर, चिड़िया, बस्ता, पेड़, पतंग, छतरी, मटर, चरखा, आग, पपीता, कुत्ता, केला, मछली, औरत। ठीक है, अभी आपको समझ में आया होगा शब्द किसे कहते हैं। अक्षर, अक्षर भी उसी को बोलते हैं और वर्ण भी उसी को बोलते हैं। अक्षर और वर्ण सेम होते हैं, ठीक है, क्योंकि वर्णमाला से हम लेते हैं इसलिए वर्ण बोलते हैं और उन्हीं को हम अक्षर भी बोलते हैं। ठीक है, वर्णों के उस मेल को शब्द कहते हैं जिसका कोई अर्थ होता है, ठीक है? और आपको मैं बताऊं, शब्द दो प्रकार के होते हैं, एक सार्थक और एक निरर्थक। जिनका अर्थ होता है वह सार्थक होते हैं, जिनका अर्थ नहीं होता वो निरर्थक होते हैं, ठीक है? अभी हम इसका अभ्यास करेंगे। चित्र देखकर नाम मिलाओ। टमाटर, क्या है? माला ढूंढेंगे। शेर, गाय, माला। शेर, गाय, घड़ी, बस। ठीक है, जोड़कर शब्द बनाओ। क प्लस ल म, कलम। फ ल फल। म द न मदन। न य न नयन। म ट र मटर। ऐसे आपको लिखना है, सिर्फ प्लस का निशान हटा देना है। चित्र देखकर पहला अक्षर लिखो। तो क्या है? दवात, मछली, टब, अनार, घर। ठीक है। क्रियाकलाप, रसोई घर में काम आने वाले बर्तनों के चित्र चिपकाकर नाम लिखो। आपको एक छोटी सी एक्टिविटी करनी है। किचन में जो भी रसोई घर में काम आता है, जो जो चीज़ें, उनका चित्र पांच चीज़ें चिपकानी है और उनके नाम लिखने हैं। ठीक है, ये एक्टिविटी है आपकी। बच्चों, आपको ऐसे शब्द वाले पार्ट की ऐसे एक्टिविटी करनी है। गतिविधि, नेम, क्लास, डेट और सब्जेक्ट डालना है। और देखो ये क्या है? बर्तन, माचिस, चाकू, कप, चकला बेलन, ये हमारे रसोई घर में इस्तेमाल होते हैं, वो वाले शब्दों की एक्टिविटी है। ठीक है, बाय बाय प्यारे बच्चों।